परिचय, इन डिजाइनों को देखो, ये सुन्दर लग रहे हैं न, ऐसा इसलिए क्योंकि इनका एक खास क्रम है, जब चीजों को किसी नियम के अनुसार, किसी खास क्रम में लगाया जाता है, तो उनसे पैटर्न या विन्यास बनते हैं, आईए विन्यासों के बारे में और ज जाने, आओ सीखें, पैटर्न के बारे में जानना, किसी बैटर्न के बारे में बताना, आकारों और संख्याओं का इस्तेमाल करके कोई बैटर्न बनाना, पैटर्न या विन्यास हमारे चारों तरफ पैटर्न मौजूद हैं, जब आप किसी खास क्रम में ताली बजाते हैं या कूदते हैं, तो आप एक पैटर्न का पालन करते हैं, आज हम संख्याओं और आकारों के बैटर्न के बारे में सीखेंगे, पैटर्न आकारों और संख्याओं का एक ऐसा सेट होता है, जो इसे बार बार दोहराने से बनता है, आप शीशे वाली किसी खिडकी में कोई बैटर्न देख सकते हैं, आप लोहे की ग्रिल में, फर्ष की टाइलों में भी कोई बैटर्न देख सकते हैं, जरा इस परदे के आक यहां गोल चक्कर और चौकोर आकृतियां बार बार बनी हैं, जो एक पैटर्न बनाती हैं। पत्तियों को अलग-अलग बैटर्न सो में लगाया जा सकता है। हम इन्हें उसी क्रम में लगा सकते हैं। जैसा कि हमने स्क्रीन पर देखा, इन्हीं पत्तियों का इस्तेमाल करके और बैटर्न भी बनाये जा सकते हैं। संख्या बैटर्न आईए अब संख्याओं का इस्तेमाल करके कुछ बैटर्न बनाते हैं। हम शुरुवात करेंगे दो की टेबल यानी पहाडे से। इस श्रिंखला को देखिए। दो, चार, छे, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। ये संख्याओं इस तरह से लगाई गई हैं। कि दो संख्याओं के बीच का अंतर हमेशा दो है। अब जरा इन संख्याओं की एक और श्रिंखला को देखिए। ये हैं। इन संख्याओं को भी इस तरह रखा गया है कि हर दो संख्याओं के बीच का अंतर हमेशा पांच है। हमने क्या चर्चा की। पैटर्न एक ऐसा क्रम है जिसमें चीजें किसी नियम का पालन करती हैं। संख्याओं और आकारों का इस्तेमाल करके पैटर्न बनाएं।